और यही वजह है कि 498 ए का जो केस है वो सबसे ज़्यादा लड़कियों की तरफ से फाइल किया जाता है अपनी अपनी अहम को संतुष्ट करने के लिए और लड़कों को ब्लैकमेल करने के लिए, क्योंकि उनके अहम को बहुत संतुष्टि मिलती है जब लड़के पक्ष को या उसके परिवार के सदस्यों को अक्यूज्ड कह करके बुलाया जाता है। और ये देख, आज मैं आप सभी के साथ उन अनकहे पहलुओं पर चर्चा करना चाहूँगी जिसके बारे में अक्सर आप लोग विचार नहीं किया करते। 498 ए का दुरुपयोग क्यों किया जाता है? जी हाँ, आप सभी ने बिल्कुल ठीक समझा। ये तो आप सभी को पता है कि हाई कोर्ट्स भी कह रहे हैं, Supreme Court भी कह रहा है कि आज 498 ए का दुरुपयोग लड़कियां बहुतायत में कर रही हैं, लेकिन वो क्यों किया जाता है इसका दुरुपयोग, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करने वाली हूं। मैं एडवोकेट मोहिनी मोना आप सभी का पुनः स्वागत करती हूं और आप सभी देख रहे हैं आप सभी का पसंदीदा चैनल MohiniMonaAdvocate। अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो या आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इंफॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अब देखिए, क्योंकि 498 ए IPC का जो प्रावधान है उसका फायदा सिर्फ और सिर्फ किसी भी पत्नी, बहू या उसके रिश्तेदार को ही मिल सकता है। और आपको ये भी जानकर के हैरानी होगी कि 498 ए के तहत जितनी भी कंप्लेंट्स की जाती हैं उसमें से ज़्यादातर झूठी हुआ करती हैं। और इस बात को मैं नहीं कह रही हूँ, इस बात को हाई कोर्ट्स ने, अलग-अलग जगह के अलग-अलग राज्यों के हाई कोर्ट्स ने और Supreme Court ने एक बार नहीं बहुतायत में बहुत बार इस बात को एडमिट किया है कि लड़कियां, पत्नियां, बहू या उसके रिश्तेदार 498 ए का दुरुपयोग धड़ल्ले से आज कर रहे हैं। अब मुख्य प्रश्न यह आता है कि आखिरकार ऐसी क्या जरूरत आन पड़ी है कि पत्नियों को इस धारा का दुरुपयोग करना पड़ रहा है। इस धारा का दुरुपयोग करने का जो सबसे बड़ा कारण हमें समझ में आ रहा है, क्योंकि तनावपूर्ण विवाह आजकल हम बहुत तायत में देख रहे हैं। ईगोइस्ट दोनों फैमिलीज यानी कि पति और पत्नी के बीच में ईगो क्लैशेस बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, अहम का टकराव बहुत ज़्यादा हो रहा है, या यूं कहें कि एक दूसरे के प्रति जो पहले समर्पण की भावना थी वो अब ना होकर के, कंपैटिबिलिटी ना होकर के, बल्कि अब एक दूसरे के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ख़त्म हो रही हैं और उस रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को ख़त्म करने की वजह से तनावपूर्ण शादियां चारों तरफ देखने में आ रही हैं। और जब भी तनावपूर्ण शादी आती है तो वो पत्नी उसकी, उस परिवार में जो पत्नी है या उस सास ससुर की बहू या उनके कोई रिश्तेदार हैं, करीबी रिश्तेदार, वो ब्लैकमेल करने के लिए 498 ए की धारा का सबसे ज़्यादा दुरुपयोग किया करते हैं। ये बहुतायत में देखा जा रहा है। हाई कोर्ट्स की और Supreme Court की बार-बार ऐसी टिप्पणियां हम सुनते आ रहे हैं, पढ़ते आ रहे हैं, देखते आ रहे हैं। इसका जो मुख्य कारण फिर से अगर हम सोचें तो यही लगता है कि क्योंकि ये एक ऐसी धारा है जिसमें सिर्फ शिकायत ही की जाती है पत्नी के द्वारा या बहू के द्वारा या उसके रिश्तेदारों के द्वारा, और इस मामले में गवाही नहीं देखी जाती, या यूं कहें कि इस मामले में गति फटाफट शुरू हो जाती है। शिकायत होते ही किसी भी पुलिस अधिकारी का, किसी भी पुलिसकर्मी का ये ड्यूटी हो जाया करती है, ये कर्तव्य हो जाया करता है कि वो एफआईआर दर्ज करे। ये मैं बता रही हूँ कुछ समय पहले तक की बात। और जिस समय पर ये शिकायत की जा रही है इन पत्नियों के द्वारा, बहुओं के द्वारा या उसके करीबी रिश्तेदारों के द्वारा, उस समय पर पुलिसकर्मी, पुलिस ऑफिशियल किसी भी तरह का कोई भी साक्ष्य यानी कि एविडेंसेस की मांग नहीं किया करता। यानी कि बिना एविडेंस मिले ही आपकी जो शिकायत है उसमें मूवमेंट शुरू हो जाती है और वो धीरे-धीरे एफआईआर में दर्ज हो जाती है। लेकिन क्योंकि इस तरह के मामले बहुत तायत में बढ़ रहे थे, बहुत ज़्यादा बढ़ रहे थे, तो अब ज़्यादातर राज्यों की हाई कोर्ट्स ने और Supreme Court ने भी बार-बार दखलंदाजी की। तो अब ज़रूर ऐसा हो गया है कि हाल फिलहाल में जैसे ही किसी पत्नी के द्वारा शिकायत की जाती है तो उसको पहले किसी भी महिला थाना में या सीएडब्ल्यू सेल में या परिवार परामर्श केंद्र में या मीडिएशन सेंटर में रेफर किया जाता है। लेकिन ये भी आपको याद रहे कि ये ज़रूरी नहीं है कि केस यानी कि ये शिकायत अगर महिला परामर्श केंद्र में चली गई है या मीडिएशन सेंटर में चली गई है या महिला पुलिस में, महिला थाना में चली गई है या सीएडब्ल्यू सेल में चली गई है तो इसमें एफआईआर दर्ज नहीं होगी। यानी कि ये थोड़ा सा एक दो स्टेप ज़रूर बढ़ गए हैं, लेकिन हालत वही टसकी मस नहीं हुई है। आज भी कुछ समय के बाद जब महिला अकड़ जाया करती हैं, अड़ जाया करती हैं कि वो किसी भी तरह की काउंसलिंग नहीं करेंगी, वो किसी तरह का भी समझौता नहीं करेंगी, चाहे कुछ हो जाए, तो वो एफआईआर ज़रूर कराया करती हैं। एफआईआर की जिद रट वो लगा करके रखती हैं और उसका एकमात्र कारण यही होता है जो उनके बैक ऑफ द माइंड में चलता रहता है कि जैसे ही एफआईआर होगी, एफआईआर होने के बाद वो ब्लैकमेल ज़्यादा मोटे अमाउंट के साथ कर पाएंगी। और यहाँ पर यह भी सोचने की ज़रूरत है कि क्योंकि चार सौ अट्ठानवे ए गैर जमानती यानी कि नॉन बेलेबल केस है, इसमें भी गिरफ्तार करने का प्रावधान है, तो यही वजह है कि लड़कियां ये कोशिश करती हैं कि पहले एफआईआर हो जाए, पुलिस महकमे की इसके अंदर दखल अंदाजी शुरू हो जाए, थोड़ा सा और प्रेशर बिल्टअप हो जाए तो वो ब्लैकमेल करेंगी और मोटी रकम वसूलेंगी। लेकिन यहाँ पर भी Supreme Court ने 41 ए के नोटिस के द्वारा अंकुश लगाने की कोशिश की है, जिसका अर्थ ये हुआ कि जैसे ही कोई एफआईआर दर्ज होगी तो एफआईआर दर्ज होते ही सीधा गिरफ्तारी नहीं की जाएगी, बल्कि 41 ए का एक नोटिस दिया जाएगा और उस 41 ए के नोटिस के बाद लड़के और उसके परिवार के अन्य सदस्य जिनका भी नाम एफआईआर में लिखा गया है उन सभी को बुलाया जाएगा और कहा जाएगा कि जांच में वो सहयोग करें, इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करें और उसके बाद ही ये केस आगे प्रोसीड होता है। इसके साथ साथ चार सौ अट्ठानवे ए नॉन कंपाउंडेबल केस हुआ करता है, यानी एफआईआर होने के बाद शिकायतकर्ता इस केस को यानी इस कंप्लेंट को जो कि एफआईआर में दर्ज तब्दील हो चुकी है उसको वापस नहीं ले सकती और इसको अगर ख़त्म किया जाना है, रद्द किया जाना है, तो इसको रद्द किए जाने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ उस स्टेट को है जिस स्टेट के अंदर ये पुलिस थाना आता है जहां पर इस लड़की ने शिकायत की है। तो यही वजह है कि क्वैशिंग का डर दिखा करके, क्वैशिंग का भय दिखा करके लड़कों के ऊपर और उसके परिवार के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा दबाव डाला जाता है। और ये क्वैशिंग भी, यहाँ ये भी सोचने की बात है, समझने की बात है कि क्वैशिंग में भी वही जाया करती हैं लड़कियां अपने पति को सहयोग करने के लिए जब पति भारी मात्रा में पैसा उनको दे चुका होता है एलिमनी के नाम पर। और ये भी सच है कि शिकायतें जब ये चला करती हैं तो ज़्यादातर शिकायतें झूठी हुआ करती हैं और दोषी इस लड़के को तब तक माना जाता है जब तक कि वो निर्दोष साबित ना हो जाए। और यही वजह है कि चार सौ अट्ठानवे ए का जो केस है वो सबसे ज़्यादा लड़कियों की तरफ से फाइल किया जाता है अपनी अपनी अहम को संतुष्ट करने के लिए और लड़कों को ब्लैकमेल करने के लिए, क्योंकि उनके अहम को बहुत संतुष्टि मिलती है जब लड़के पक्ष को या उसके परिवार के सदस्यों को अक्यूज्ड कह करके बुलाया जाता है। और ये देखने में आ रहा है, समझ आ रहा है, सबको मालूम है आज की डेट में कि जितनी ज़्यादा वसूली होगी उतना ही जल्दी ये केस निपटाए जाते हैं। और क्योंकि गैर जमानती वारंट इसके अंदर निकल सकते हैं, गैर जमानती केस है ये, तो इसमें हर तारीख पर पहुंचना ही होगा कि उसको, और जिस तारीख पर वो नहीं पहुंचेंगे चार्जशीट फाइल होने के बाद तो गैर जमानती वारंट भी निकल सकते हैं। यहाँ एक बात और देखने की है कि 498 का दुरुपयोग ज़्यादा इसलिए भी किया जा रहा है क्योंकि बाकी सभी जो केसेस होते हैं, आपने देखा होगा कि पुलिस के पास आप शिकायत जब करने के लिए जाते हैं तो उसमें जांच की जाती है, इन्वेस्टिगेशन की जाती है। आप लोग बार-बार चक्कर लगाते रहते हैं कि आपके केस में एफआईआर दर्ज हो जाए, एफआईआर दर्ज हो जाए, लेकिन एफआईआर दर्ज इतनी आसानी से नहीं हुआ करती। लेकिन आप सभी ने प्रैक्टिकली ये देखा होगा कि पत्नी जब एक कोई कंप्लेंट फाइल करती है तो उसको सीधा आगे गति देकर के आगे एफआईआर दर्ज करने की तरफ केस चल पड़ता है, जांच नहीं होती। जांच के लिए तो एफआईआर होने के बाद 41 ए का नोटिस आपके पास आया करता है, जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा मानसिक यातना और उत्पीड़न से रूबरू होना पड़ता है। और यही वजह है कि क्योंकि बहुत ज़्यादा मानसिक उत्पीड़न से आपको मानसिक यातना से गुजरना पड़ता है और तभी आप ज़्यादा मोटा अमाउंट उनको एलिमनी के नाम पर दे पाएंगे। यही वजह है कि 498 का दुरुपयोग ज़्यादा से ज़्यादा होता चला आ रहा है। और ये भी आपको जानकर के हैरानी होगी, सजा की दर सिर्फ 2% है, यानी कि 98% जो केसेस हैं उसमें सजा ही नहीं होती। तो देखा आपने, आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको भी ये बात समझ में आई होगी कि 498 ए का जो केस झूठा किया जाता है लड़कियों के द्वारा, वो आखिरकार ऐसा क्यों हो रहा है और लड़कियां इसका दुरुपयोग क्यों कर रही हैं बहुतायत में। लेकिन एक बात मैं यहाँ लड़कियों को भी कहना चाहूँगी, अगर आप झूठी कंप्लेंट फाइल करती हैं तो आपके झूठी फाइल कंप्लेंट करना तो बहुत आसान है, केस चलना बहुत आसान है, लेकिन उसको साबित करना बहुत मुश्किल है। और जब सामने का पक्ष बरी होता है तो वो आपके ऊपर फिर केसों की जो भरमार करने वाला है उससे आप भी अपने आप को किसी भी तरह से नहीं बचा पाएंगी। तो आप कोशिश करें कि अगर आपके साथ वाकई में कुछ गलत हुआ है तो ज़रूर 498 ए का सहारा लें, लेकिन अगर आप सिर्फ अपने अहम की संतुष्टि के लिए 498 ए का दुरुपयोग करने की सोच रही हैं तो रुक जाइए।
थम जाइए। आपकी इन नासमझी की वजह से वो लड़कियां जो आज भी परेशान हो रही हैं उनको न्याय नहीं मिल पा रहा। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को मेरा आज का वीडियो भी बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा आज का वीडियो भी अच्छा लगा तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपना और अपने परिवार का बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा। Thank you, take care, bye bye.